तो फ़र्ण गजास क्या बहुत यूशफुल होने वाले तो अगर में चाहते हैं कि आप अपने दोस्त का वार्ट सभी स्टेटस होता है जो आपको भी मन करता है क्यों वह स्टेटस को डॉपन कर लेकिन आपको वार्ट सब्सक्राइब करने को देखें को मिलता है जिसंसे जो दोस्तो का WhatsApp status को डाउनलोड करके जो हैं So उसको आप चाहोगे तो आप imaan स्पर या फिर आप उसको जो भी कर नहीं कर सकते हैं तो चल्यीजा करते आपको बताते है कि जोया आप अपने दोस्तो का वाइख कर चलते हैं तो Г Back आपको बताते हैं कि आप जो सो अपने दोस्तों का वाटसप स्टेटस को डाउनलोड कैसे कर पाऊगे तो डाउनलोड करने के लिए सिधा आपको वाटसप में आ जाना है किसी भी अप्लिकेशन के बारे में हम आपको नहीं बताएंगे कि आपको जो किसी अधर अप्लिकेशन को download करना है आप बिन application concerned के ही download कर सकते हैं तो आपको status वाला जो section है इसमें आ जाना है और जिस किसी का भी status download करना है। उसका status को आपको एक बार देखना होगा पूरे status को जो है एक बार देख लेना होगा। तो चलिये हम यहां से एक किसी का भी WhatsApp status को एक बार देख लेते हैं तो जब तक हम देखते हैं तब तक, जह हैं थो ठोड़ा सा आप इंतजार किजिए. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि देख रहे हैं और थोरा सा भी बागी हैं तो कुछ तरवेट कीजिए और उसके बाद जो है सो आपको अपने फाइल मनेजर में आपका एस्टेटरस जो है सो देखने को मिल जाएगा तो यहाँ पर देख सकते हैं दो एस्टेटरस लगाया हुआ हैं इसमें एक तो हमने देख लिया हैं दूसरा भी थोरा सा ही बागी हैं देखने के बाद अब आपको बताते हैं कि जो हैसो आप कैसे उसको देख पाओगे कि यह जो डाउनलोड हुआ है वह आपको कहाँ पर दे चैजर में आजाना है यहाँ पर हम क्लिक कर देते देख सकते हैं SD Card और डिवाइस स्टोरेज याने मोवाइल का जो इंटरनल स्टोरेज है उस पर आपको क्लिक कर देना है बहुंच सारे यहाँ पर फाइल आपको देखने को मिल जाएगा तो यहाँ पर आपको सबसे उपर म या उससे नीचे आपको देखना है Android नाम करके जो एक फाइल मिलेगा Android वाले पर क्लिक कर देना है इसके बाद यहाँ पर आपको करना क्या है जो important चीज़ है वह आपको यहाँ पर करना है अब आपको ऊपर में एक 3.个 option दिखाई देगा यहाँ पर आपको धिक कर देना है बैक आप जैसे ही हो जाओगे उसके बाद यहाँ पर आपको एक फैल दिखेगा इस्टेटस करके यह देख सकते हैं थोड़ा सा वाइट वाइट कलर का दिखाई दे रहा है तो आपको उस पर क्लिक कर देना है जब तक आप वहाँ पर जो है उस उस हिडन बाले ओप्शन को ओन नहीं करोगे तब तक जो है सो आपको यह फैल जो है सो नहीं देखेगा ओन करोगे तब जो है सो यह थोड़ा थोड़ा करके देखने लगता है उसके बाद यहां पर देख सकते हैं अभी जो हमने कुछ दिर पहले दो स्टेटस हमने देखा हुआ था यहां पर इस पर टिक करके यहां continue playing पर क्लिक कर देते हैं देख सकते हैं यही वो स्टेटस है जो हमने देखा हुआ था इसका sound भी कम है और उसके बाद हमने और देखा थ तो यहां पर आजाएगा यहां पर आपको एक बात ध्यान देनी है कि जब तक आपके दोस्त का वार्टसप पर यह वीडियो इस्टेटस में लगा होगा तभी तक जो है सो आपके फाइल मनेजर में यहां पर सो करेगा अगर आप जादा समय तक जादा दिन तक रखना चाहते हैं तो उसके लिए आपको क्या करना है यहां से जो कोपि आपको कोफी या मूव करके दुसरे फाइल में कहीं पर भी रख देना है तो वहां से जोस्ता नहीं हटेगा यहीं पर च्छोड दूगे तो जैसे ही आपके दोस्तका हौटसपकर एस्टेटस वाटसप अप्लिकेस नहीं त草नलोड किया कि इस पर थोड़ा से प्रेस करके रखना है दोनों को टिक करके यहां पर मुव का उप्शन मिलेगा मुपे हुन कर देना है यहां आप सर् सब्सक्राइक प्रसराइब मुपेड़ करके यहां मूव टू हेयर पे क्लिक कर देना है यहां पर जो आपका यह एड हो जाएगा अब जो है स्टेटस जो है सो आपके फोन से नहीं हटेगा तो इस परकार से जो है सो आप अपने दोस्त त्यार किसी का भी स्टेटस को डाउनलोड कर सकते हैं डाउनलोड करने के बाद जैसे नुर्मली आप अपने WhatsApp status लगाते हैं ठीक उसी परकार से यहाँ status वाले option पर क्लिक करके जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पर वह status आ चुका है तो इसको जैसे आप लगा सकते हैं तो उमीद करता हूँ कि यह वीडियो आपको पसंद आए होगा पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें तो मिलते हैं नए वीडियो में नैट आपके साथ तब तक लिए गुर्बाई टेक केर थैंक्स पर वाचिंग दिस वीडियो